बॉलीवुड की कई अभिनेत्रियां ऐसी रही हैं जिन्होंने अपने करियर में जितनी सफलता हासिल की, उतना ही दर्द उन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ में झेला। आज हम बात करने वाले हैं ऐसी ही अभिनेत्री की जिन्होंने अपने बचपन से लेकर जवानी तक के सफर में सिर्फ दुख ही दुख देखे, लेकिन हिंदी सिनेमा जगत में उनका नाम बेहतरीन अभिनेत्रियों में लिया जाता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आपकी फेवरेट Actress Sarika की, जिनके बारे में आज हम आपको बताएंगे कि आखिर ये अभिनेत्री आज कहाँ है और किस हाल में है। जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। बात आज के दौर के चर्चित एक्ट्रेस रही सारिका की, जिन्होंने अपने समय के सभी दिग्गज स्टार्स के साथ काम किया। रिपोर्ट्स की माने तो सारिका ने बचपन से ही काम करना शुरू कर दिया था। बताया जाता है कि सारिका के पिता उन्हें और उनकी माता को अकेला छोड़कर चले गए थे। ऐसे में बचपन से ही सारिका के ऊपर जिम्मेदारियों का बोझ आ गया था। ऐसे में सारिका ने बहुत छोटी उम्र से काम करना शुरू कर दिया। इन्हीं जिम्मेदारियों के कारण सारिका बचपन में स्कूल तक नहीं जा सकी थी। बहरहाल कहा तो ये भी जाता है कि सारिका अपनी माँ से भी नहीं बनाकर रख पाती थी, क्योंकि वो उन्हें सिर्फ डोमिनेट करती थी, बल्कि उनका कमाया सारा पैसा भी अपने पास रख लेती थी। आपको बता दें, इन्हीं सभी बातों से परेशान होकर एक दिन सारिका ने अपनी माँ का साथ छोड़ दिया और चेन्नई चली आई। सारिका ने 4 साल की छोटी सी उम्र में काम करना शुरू कर दिया था। शुरुआती दौर में वो फिल्मों में लड़के की भूमिका निभाती थी। 1968 में फिल्म हमराज में सारिका ने बतौर गर्ल चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया और बेबी सारिका के नाम से लोग इन्हें जानने लगे थे। एक्टर सचिन के साथ सारिका ने कई हिंदी और मराठी फिल्में की। जब सारिका अपने करियर की ऊंचाई पर थी, तब इन्होंने कमल हासन से शादी कर ली और एक्टिंग को अलविदा कहकर चेन्नई ही शिफ्ट हो गई। सारिका के पति और फेमस एक्टर कमल हासन ने पहली शादी साल 1978 में वाणी गणपति से की थी, लेकिन ये शादी ज्यादा टिक नहीं पाई। वाणी उम्र में कमल से 27 साल बड़ी थी। बताया जाता है कि 10 साल के बाद दोनों ने एक दूसरे से अलग होने का फैसला ले लिया। इसके पीछे की वजह थी कमल की दूसरी पत्नी सारिका। सारिका की फिल्मों में एंट्री के बाद से ही कमल उन पर फिदा हो गए थे। दोनों ने एक दूसरे के साथ रहने का फैसला किया और वाणी को कमल से अलग होना पड़ा। सारिका और कमल की लव स्टोरी कुछ हटके थी। दोनों कई सालों तक लिव इन रिलेशनशिप में रहे। उसी बीच सारिका प्रेग्नेंट भी हो गई थी। इसके बाद कमल ने उनसे शादी की और एक्ट्रेस ने बेटी श्रुति हसन को जन्म दिया। 1988 में दोनों ने शादी करके अपने रिश्ते पर आधिकारिकता मोहर लगवाई। शादी के बाद बेटी अक्षरा हासन का जन्म हुआ। कमल की दोनों बेटियां भी इंडस्ट्री का जाना माना चेहरा है। कमल के साथ रहने के दौरान ही सारिका महसूस करने लगी थी कि ये रिश्ता लंबा नहीं चलने वाला है। फिर कुछ सालों बाद वही हुआ जिसका सारिका को डर था। कमल उन्हीं की एक सहेली के प्यार में पड़ गए। ये सहेली गौतमी थी।
शादीशुदा गौतमी। कमल और सारिका की ये शादी भी ज्यादा समय तक नहीं चल पाई, जिसके बाद कमल और सारिका साल 2004 में अलग हो गए थे। सारिका की बेटियों श्रुति और अक्षरा ने अपनी मां के साथ रहने से मना कर दिया था। इस घटना से सारिका अंदर तक टूट गई थी। हालांकि बीतते समय के साथ सारिका और उनकी बेटियों के रिश्ते अब पहले से बेहतर हो चुके हैं। बता दें कि गौतमी ने एक बिजनेसमैन से लव मैरिज की थी, लेकिन एक साल के अंदर ही दोनों अलग हुए और तलाक हो गया। हाँ, इस रिश्ते में उन्हें एक बेटी जरूर हो गई। गौतमी अक्सर सारिका के साथ उसी घर में रहने लगी। सारिका को अंदाजा भी नहीं हुआ कि उनकी खास दोस्त के साथ पति की नजदीकियां बढ़ने लगी है। आखिरकार जब ये मामला उजागर हुआ तो सारिका बहुत अपसेट हो गई। ये सब होता देखकर दुखी और परेशान सारिका ने चेन्नई में फ्लैट की बालकनी से छलांग लगा दी थी। इस दौरान उन्हें काफी चोट आई, साथ ही 3 महीने अस्पताल में रहना पड़ा। हालांकि इसके बाद जब वो लौटी तो ये तय कर चुकी थी कि कमल की जिंदगी से निकल जाएंगी। वो जरूरी भी हो चुका था क्योंकि उदास सारिका सबको छोड़कर अपनी 2 बेटियों के साथ मुंबई आ गई। माना जाता है कि सारिका और कमल हासन बॉलीवुड के सबसे पॉपुलर कपल्स में से एक थे। उनकी लव लाइफ को आज भी इंडस्ट्री में चर्चा पर रखा जाता है। सारिका और कमल 17 साल रहने के बाद एक दूसरे से अलग हो गए। आज की बात की जाए तो इनके आज के बारे में हम आपको बता दें कि ये 62 साल की हो चुकी है और पहले के मुताबिक काफी बुढ़ी भी नजर आती हैं, जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.